यहां पर पता करना तो simple से चीज हमारे पस में DPDT क्या हो जाएगा DPDT हमारे पस में क्या हो जाएगा फोर्स के बराबर हो जाएगा और फोर्स हमारे पस में क्या है केटी है है ना Hello friends, welcome to my channel, बहुत-बहुत स्वागत है आपका मेरे चैनल आई शुराइटी के बेस्सक्राइब के बेस्सक्राइब करते हैं कि आपको यह वीडियो पसंद आएगी तो देखार यहां पर मैंने आपके सामने दो क्वेश्चन लिया है जेएमेंट्रोज 19 का यहां पर पैला क्वेश्चन दिख रहे है भी है 11th January 2nd Slot दो दो ही जो क्वेश्चन है वह हमारे पास में सेम ही पेपर है 11th January 2nd Slot के हैं ठीक है तो देखते हैं पर क्वेश्चन में पर क्या है सॉल्फ करते हैं यह पर पहला क्वेश्चन है वह कह रहा है magnitude of torque on a particle of mass 1 kg is 2.5 torque कितना हमारे पास में है torque हमारे पास में है torque equal to 2.5 हमारे पास में है ठीक है about the origin if the force acting on it is 1 newton जो force लग रहा हो कितना लग रहा है हमारे पास में 1 लग रहा है तो force कितना लग रहा हमारे पास में 1 newton का लग रहा है distance of the particle from the origin देखो about origin लग रहा था तो distance of the particle from the origin कितना है 5 है वनलब R की value कितनी है हमारे पास में R की value हमारे पास में 5 ठीक है बचा गया angle between the force and the position आपको निकालना है थीटा थीटा कितना है तो basically क्या हमारे पास में force or position के बीच में हमको position vector के बीच में angle चाहिए विसकी अजaking torque हमारे पास में क्या हमारे पास में फिल्ब उिफ क्रोस एक रष् R की value हो मारे पास में 1 1 into F की value हो मारे पास में sorry R की value है 5 और F की value है 1 तो ultimately वह ही आएगा है ना 1 into 5 ये 5 into 1 एक ही बात है into sin θ into sin θ तो यहां से sin θ कितना है sin θ निकल क्या है हमारे पास में 1 by 2 के बराबर और sin θ 1 by 2 कब होता है जब थीटा हमारे पास में कितना होता है थीटा हमारे पास में होता है 30 degrees या फिर πाई बाई 6 ठीक है तो फाइनल यहां का correct answer क्या है या पाई बाई 6 मतलब सिंपल सा question था हमारे पास में जो torque का formula होता है r cross f y हमको यहां पर लगाना है next आपको बोल रहा है किया पार्टिकल उफ मास M is moving in a straight line with momentum P starting at t equal to zero of force f equal to kt f equal to kt force आपके बास में लग रहा है acts in the same direction same direction में लग रहा है जिसमें ओ मूफ कर रहा है during the time interval t so that its movement so that its momentum changes from p to 3p जो momentum हो रहा हो क्या हो पता है p से 3p में of АлएAR पता करना हो simple dice एम पासमें DP DT किया हो जाएगा DP DT है मेंरे पासमें क्या हो जाएगा पोर्स के बरावर हो जाएगा कर भचन में क्या क्लेक है है ना देखो 20 compensbirds force स Rising हा उर एक्षिर्सिं क्या होता है चेंज इलोश्टी बाई ताइम तो वहां से आया ना उपर में मोमेंटम का टम और नीचे में ताइम का टम तो वहां से आप थोड़ा से रिलेट कर लो ठीक है बागी डीटेल में अभी नहीं समझा रहा हूं फोर्स बेसिकली क्या होता है rate of change of momentum होता है बाई जो टाइम लगा है उसमें ठीक है कुछ नहीं है उपर में M V और नीचे में T है और V by T हमारा A होता है तो M into A आगे और फोर्स हमारा M A होता है ठीक है ऐसा है इसको समझ लो ठीक है याद करने के लिए यहाद करने के लिए यहा लेकर 3P में integrate होएगा और यह हमारा integrate होएगा KT DT यहाना यह DT को इधर लेक्या होगे फिर integrate करोगे P का यहाँ पर आएगा आपका 0 और यहाँ पर आएगा उपर में आपका T समझ में यहाँ DP DT equal to KT था तो DP equal to KT DT और फिर हमने integrate मारते दोनों द्रव यहाँ पर limit के है P initially क time कितना है T क्योंकि interval बोला हो कितना बोला है time interval T का बोला हो है इतना से आपको काम करना है DP का integration P होता है अपर लिमिट माइनस लोल लिमिट पुट करगे तो 3P माइनस आपका P आएगा 3P माइनस P आपका 2P आएगा तो इधर आगे 2P equal to यहाँ पर आएगा आपका KT square by 2 upper limit पुट करगे तो आएगा K capital T square by 2 और यहाँ से आपको मिलेगा क्या T की value T equal to आएगा 4P upon 4P upon K का root या फिर 2 बाहर ले लो root over of P by K यह आपको से final answer आजाएगा 2 root over of P by K मतलब की 2 root over of P by K option first 2 root P by K option first आपको यहाँ पर correct हो जाएगा simple सा fund आ है force क्यों होता है rate of change of momentum मतलब change in momentum by time taken rate का मतलब भई हुआ पर तो per second के साब से तो f equal to dp by dt तो f equal to kt दियावा यहाँ पर तो kt dt equal to हमारे पस में क्या हो गया dp हो गया integrate मारा हमने upper momentum put 3P minus low momentum P तो 3P minus P हो जाएगा 2P 2P equal to kt square by 2 इसका integration होएगा t dt का integration क्या होगा t square by 2 k constant है तो kt square by 2 upper limit आएगा t और lower limit के लिए 0 हो जाएगा और फिर हमने ऐसे क्या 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 है तो root over of P by k के बराबर ठीक है ना बड़ा simple से question था आपको funda पता होना अची basic सा formula जो होता है rate of change of momentum force वह पता होना अची फिर बागी simple सा integration आपको solve करके बहुत easy answer आ जाता है और यह वाला question तो और भी जादा जिसे हमने क्या करना था सिफ टॉक लगाना था हमको टॉक इकल तो आर ग्रॉस एफ होता है और वहास हमने साइंसर निकाल और फाइनल हमने वापर थीटा निकाल लिया जो कि हमारे पास में solve करके आई